हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? आई होप आप अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में हम लोग देखेंगे कि JavaScript में एक countdown कैसे हम लोग डेवलप करते हैं, कैसे क्रिएट करते हैं। सो जनरली आप ई कॉमर्स साइट्स पे देखते होंगे कि जब कोई you know कोई स्पेशल कोई सेल आने वाली होती है, कोई डील जो है मतलब वो आ, किसी पर्टिकुलर डेट और टाइम पे एक्टिवेट होती है, लाइव होती है, तो उसके लिए वो लोग कुछ countdown स्टार्ट करते हैं, कि countdown दिखाते हैं यहाँ पर कि डेज आवर्स मिनट्स में आपको दिखता है कि ये इतने दिन इतने आवर्स में डील जो है वो स्टार्ट होने वाली है। तो इस तरह का एक कुछ फंक्शनैलिटी हम लोग भी बनाना चाहते हैं अपने प्रोजेक्ट में, एक countdown स्टार्ट करना चाहते हैं, countdown बनाना चाहते हैं। तो चलिए सबसे पहले हम अपने जो project बनाने वाले हैं उसका एक डेमो देख लेते हैं कि एक्चुअल में हम लोग किस तरह का project बनाने वाले हैं, किस तरह की रिक्वायरमेंट है एंड इससे हम लोग क्या सीखने वाले हैं। तो यहाँ फ्रेंड्स आप देखेंगे यहाँ पर हमने एक एक डेमो है, एक पेज है यहाँ पर। सो यहाँ पर क्या हो रहा है कि एक प्रोडक्ट है जिसकी कोई सेल है वो किसी पर्टिकुलर डेट पे, Saturday 22 of May and the time is morning 10:30 ये सेल जो स्टार्ट होगी। एंड अभी आप देखेंगे तो यहाँ पर एक countdown है जो आपको दिखा रहा है कि two days zero hours and nineteen minutes and seconds, remaining seconds, इतना टाइम अभी है जिसमें ये सेल स्टार्ट होने वाली है। एंड यहाँ पर आप देखेंगे तो दो बटन्स हैं, एक buy now and add to cart, जो कि अभी डिसेबल है। अभी इन पर अगर हम लोग इस तरह से कर्सर ले जाते हैं तो ये वर्क नहीं करता है। सो, हमें क्या करना है कि ये countdown क्रिएट करना है किसी पर्टिकुलर डेट पे एंड ये जो यहाँ पर ये जो आ रहा है वो डायनेमिक डेट आएगी, जो हम डेट सेट करेंगे उस डेट के अकॉर्डिंग यहाँ पे मैसेज आएगा। एंड ये countdown जब ओवर हो जाएगा, मतलब ये टाइम जब हम मीट कर जाएंगे, then ये जो countdown है ये हाइड हो जाना चाहिए एंड ये बटन्स जो है वो इनेबल हो जाने चाहिए, एक्टिवेट हो जाने चाहिए। ओके, सो अभी ये ट्वेंटी टू मई का है एंड आज जब मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो ट्वेंटी मई है। सो, हमें दो दिन का है। सो, मैं आपको ये फीचर दिखाने के लिए अपनी जो डेट की वैल्यू है वो चेंज करता हूँ, आज की कर देता हूँ यहाँ पर, और टाइम कुछ अभी जो करंट टाइम है उसके आसपास का टाइम कर देता हूँ, जिससे कि आपको समझ में आएगा कि कैसे ये वर्क करता है। अभी आप देखेंगे तो हमारे पास कुछ सेकेंड्स हैं, जैसे ये countdown ओवर होता है देखिए, एंड जैसे ये ओवर हुआ ये देखिए यहाँ पर मैसेज चेंज हो गया, sale is live now, and जो बटन्स थे वो आपके इनेबल हो जाते हैं। अब ये बटन्स पे देखिए आप कर्सर लेके जाएंगे तो ये वर्क करते हैं यहाँ पर। सो, इस तरह की फंक्शनैलिटी हम बनाना चाहते हैं अपने प्रोजेक्ट में। एंड फ्रेंड्स, इस प्रोजेक्ट को अगर हम करेंगे तो हम लोग क्या सीखने वाले हैं वो हम बात करते हैं। अगर इसको हम कर लेते हैं तो हम JavaScript में ये सीखेंगे कि कैसे हम डॉक्यूमेंट ऑब्जेक्ट मॉडल डॉम के एलिमेंट्स को कैसे सेलेक्ट करते हैं, कैसे एलिमेंट्स में हम लोग क्लासेस ऐड करते हैं, रिमूव करते हैं। एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट, हम यहाँ पर JavaScript में Date Object के बारे में सीखेंगे, जो हमारे लिए बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट इस प्रोजेक्ट के लिए है। तो हम उसमें सीखेंगे कैसे हम उसको चेंज करते हैं, कैसे डेज़, ईयर्स एंड किस तरह से कैलकुलेट करते हैं, कैसे हम किसी टाइम इंटरवल दो डेट्स के बीच में डिफरेंस निकाल के कैसे हम कैलकुलेशन करते हैं month, days, hours, minute, seconds में। तो ये काफ़ी एक्साइटिंग प्रोजेक्ट है। I hope आप लोग भी एक्साइटेड होंगे इस प्रोजेक्ट के लिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं countdown project in JavaScript.
आगे बढ़ने से पहले अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर दें, जिससे आने वाली कोई भी वीडियो आपसे मिस ना हो।
तो फ्रेंड्स, countdown project को क्रिएट करने के लिए हमने यहाँ पर क्या किया है, एक countdown नाम से एक डायरेक्टरी क्रिएट किया अपने प्रोजेक्ट्स डायरेक्टरी में। आप डेस्कटॉप पे कहीं भी बना सकते हैं। सो इसमें हमने क्या क्या किया है, यहाँ पर इसके अंदर हमने क्या किया है, एक index dot H T M L लिया है एंड एक style dot C S S है स्टाइल के लिए, एंड इमेजेस फोल्डर है जिसमें प्रोडक्ट की इमेज है, एंड यहाँ पर app dot J S JavaScript के लिए हमने ये ऐप डॉट जे एस लिया। सो फ्रेंड्स, यहाँ पे ऑलरेडी मैंने इस अपना countdown से रिलेटेड जो HTML था वो करके रखा है इसमें, एंड ये HTML and CSS जो है ये दोनों के आपको डाउनलोड करने के लिए लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर हम ज़्यादा time HTML and CSS में ना लगा के हम ये चाहते हैं कि हम JavaScript की जो मेन फंक्शनैलिटी है उसको देखना चाहते हैं यहाँ पर ज़्यादा टाइम। सो इसलिए मैं आपको ये समझा देता हूँ कि HTML कैसे हमने बनाया है। तो सबसे पहले मैं इसको रन कर लेता हूँ। ये एकदम स्टैटिक है, इसमें अभी कोई भी हमने कुछ काम नहीं किया। सो स्टैटिक वैल्यू पड़ी, this product will be available this. So हमें इसको डायनेमिक करना है एंड बाकी चीज़ें भी। तो सबसे पहले मैं आपको इसको ब्राउज़र पर रन करा के दिखाते हैं। तो ब्राउज़र पर रन करने के लिए हम लोग यहाँ पर अपना लाइव सर्वर जो एक्सटेंशन बी एस कोड एडिटर का है उसको हम यूज़ कर रहे हैं। तो उसको करने के लिए या तो आप बॉटम में जाएंगे तो यहाँ पर आपको एक आइकन मिल जाएगा, या फिर आप कंट्रोल शिफ्ट पी प्रेस करेंगे एंड यहाँ पर देखिए आपको live server, open with live server. So ये आपका शॉर्टकट है L plus L, L plus O, ये कर सकते हैं आप यहाँ से, या फिर बॉटम में यहाँ पर आपको लिंक मिल जाता है, यहाँ पर एक बटन है, इस पर क्लिक करेंगे तो भी हो जाएगा। तो मैं यहाँ से आपको दिखा देता हूँ। जैसे हम इस पर क्लिक करेंगे तो देखिए हमारा, सो अभी ये सिंपल HTML है, अभी कुछ भी वर्क नहीं कर रहा है। countdown हमारा जीरो जीरो है, जो कि मैं आपको दिखाऊं यहाँ पर HTML में जीरो जीरो रखा है हमने। सो मैं आपको एक बार स्ट्रक्चर समझा देता हूँ कि HTML का स्ट्रक्चर कैसा है। सबसे पहले यहाँ पर आपको टॉप में हेड है, हेड में नॉर्मल जैसे रखते हैं, टाइटल में हमने टाइटल की वैल्यू दे दी countdown. देन हमने यहाँ पर अपनी जो स्टाइल शीट थी स्टाइल डॉट CSS उसको यहाँ पर इंक्लूड किया है। एंड बॉडी में जैसे ही आएंगे उसके बाद हमने एक डिव बनाई है कंटेनर क्लास के साथ। सो ये कंटेनर डिव है एंड इस डिव के अंदर हमने दो पार्ट बनाए हैं, दो पार्ट में डिव में डिवाइड किया है। फर्स्ट वाला आपका ये लेफ्ट में इमेज के लिए एंड राइट में इस वाले पार्ट के लिए। सो इमेज वाला आपको बिल्कुल समझ में आ रहा होगा देख के, क्योंकि हमने ज़्यादा कुछ में कुछ किया नहीं, जस्ट डिव के अंदर एक इमेज ली हुई है। एंड इसको मैं क्लोज कर लेता हूँ। एंड इसके बाद में राइट साइड वाले में यहाँ पर आप देखेंगे तो हमने पहले एच वन में एक टाइटल दिया है, मोबाइल सेल, कुछ भी दे सकते हैं। एंड सेकंड हमने एच फोर में यहाँ पर एक प्रोडक्ट के बारे में यहाँ पर मतलब बताया कि ये डील का जो टाइम है वो ये प्रोडक्ट किस टाइम पे अवेलेबल होगा। So this product will be available. So ये अभी क्या है, स्टैटिक है। हमें अपने जो फ्यूचर डेट में जब हमारी सेल होगी उसके अकॉर्डिंग इसको डायनेमिक करना है, तो ये वर्क वर्क करना है। एंड इसके बाद में यहाँ आप देखेंगे तो दो बटन्स हैं। वो बटन कौन से वाले, ये बटन से buy now and add to cart. And इसमें एक क्लास हमने दी हुई है बी टी एन डिसेबल, तो अभी इससे ये डिसेबल हो गए हैं। एंड हमें क्या करना है, जैसे ही हमारा countdown जब ओवर होगा तो हमें इनको इनेबल करना है। सो इनेबल करने के टाइम पे हम क्या करेंगे, ये क्लास को हमें रिमूव करना रहेगा यहाँ पर। एंड ये क्लासेस के बारे में आप स्टाइल में जाके देख सकते हैं यहाँ पर हमने क्या किया है। सो डिसेबल के लिए अगर आप देखेंगे तो मैंने यहाँ पर बाकी तो आप समझ लेंगे, डिसेबल में हमने क्या किया है, इसका कलर चेंज कर दिया है, पॉइंटर इवेंट्स को नन कर दिया है। बाकी हम ज़्यादा डिटेल में नहीं जा रहे हैं, आप ये जब HTML या डाउनलोड करेंगे तो आप समझ लेंगे कि कैसे आपको करना है। हमारा मेन यहाँ पर फोकस रहेगा इस countdown को बनाने का। सो ये countdown में यहाँ पर अभी जो इस तरह का स्ट्रक्चर है, एक डिव है मेन पेरेंट डिव, एंड इसके अंदर यूएल के अंदर एलआई में हमने ये डेज, आवर्स, मिनट्स, सेकंड्स को यहाँ पर इस तरह से दिखाया है। तो हमें अपनी वैल्यू यहाँ पर चेंज करनी है यहाँ पर। तो ये इस तरह का एक स्ट्रक्चर है। एंड अगर आप ब्राउज़र पर देखते हैं तो ये ऐसा कुछ दिखता है यहाँ पर। ओके, सो अब हम लोग क्या करेंगे, हम अपना JavaScript का कोड स्टार्ट करेंगे। एंड उसके लिए सबसे पहले हम अपनी जो JS फाइल है इसको हमें यहाँ पर इंक्लूड करना होगा। सो मैं क्या करता हूँ, बॉडी के जस्ट पहले यहाँ पर स्क्रिप्ट विद सोर्स, सोर्स में क्या है हमारा ऐप डॉट जे एस, तो हमने इसको यहाँ दे दिया। एंड अगर इसको हम चेक करना चाहें सो उसके लिए हम क्या कर सकते हैं कि मैं यहाँ से JS के लिए ओपन कर लेता हूँ फाइल को एंड जस्ट यहाँ पर एक कोई कंसोल कर लेते हैं। कंसोल में countdown इस तरह से कुछ वैल्यू, एंड यहाँ कंसोल में अगर हम देखेंगे तो countdown आता है। दैट मीन्स कि हमारा जो स्क्रिप्ट है वो इंक्लूडेड है एंड प्रॉपर वर्क कर रही है। तो अब हमें सारा अपना वर्क यहाँ पर करना है। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, सबसे पहले एक एक करके करेंगे। तो सबसे पहले हमें अपनी एक कोई जो फ्यूचर डेट है उस डेट को यहाँ पर dynamically चेंज कराना है। इस इस फॉर्मेट में फ्राइडे मतलब day then date then month and year at time. So time हमारे है 24 के फॉर्मेट में है। सो हमने यहाँ पर ए एम और पी एम कुछ भी नहीं दिया है। सो इस वाले एच फोर के लिए हमें सेलेक्ट करना है क्योंकि हमें यहाँ इसकी वैल्यू को जो है चेंज करना है। ओके, सो इसको सेलेक्ट करने के लिए हम कैसे लिख सकते हैं, यहाँ पर हम लिखेंगे इस तरह से const event text is equal to document dot query selector. So query selector से हम क्या करते हैं, किसी एलिमेंट को उसके CSS से, मतलब CSS से उसको सेलेक्ट कर सकते हैं, आइदर क्लास और उसकी आईडी से। सो, हमें यहाँ पर क्लास के साथ में, जैसे कि देख रहे हैं आप, यहाँ पर हमने क्लास दिए इवेंट टेक्स्ट, तो इस क्लास से हम इस एलिमेंट को सेलेक्ट करना चाहते हैं, इस तरह से कर सकते हैं ये। ओके, सो अब हमें क्या करना है कि अब हमें हमारी जो इवेंट की डेट है वो डेट क्या है वो हमें पहले पता होना चाहिए। सो, मैं यहाँ पर कमेंट डाल देता हूँ, इवेंट, इवेंट या सेल डेट, सेल की डेट क्या है, किस डेट पे हमें सेल करना है। सो, यहाँ पर हम क्या करेंगे, const event date object. So date का ऑब्जेक्ट कैसे क्रिएट करते हैं, न्यू डेट इस तरह से करते हैं। एंड अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर देखिए आप इस तरह की वैल्यू आ रही है, मतलब ये पहले सबसे पहले हमें क्या करना है, यहाँ पर डेट में क्या करना है, अगर शुरू से आप देखेंगे तो इसमें सबसे पहले जो है फाइव वैल्यूज़ देनी हो, तो सबसे पहले हमें देना है यहाँ पर ईयर। तो अभी ईयर हमारा कौन सा चल रहा है, ट्वेंटी ट्वेंटी वन, तो हमने ये दे दिया। Then इसके बाद में हमें मंथ, तो मंथ का जो है वो हमारा जीरो इंडेक्स से स्टार्ट होता है, मीन्स फर्स्ट जो है वो जीरो then one. सो अभी जो मंथ है करंट में मई है, सो मई के लिए हमारा फिफ्थ होता है। Then हमें क्या करना है कि जीरो से अगर स्टार्ट करेंगे तो फोर यहाँ देना रहेगा। एंड इसके बाद में हमें डेट, किस डेट में, सो आज जब मैं इसको रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो ट्वेंटिथ ऑफ मे है, मैं कोई फ्यूचर डेट दे देता हूँ यहाँ पर ट्वेंटी टू। एंड then हम टाइम कुछ दे सकते हैं ten, ten in the morning and then minutes thirty कर सकते हैं। एंड सेकंड्स भी अगर करना चाहते हैं तो सेकंड्स कर सकते हैं या जीरो जीरो कर सकते हैं सेकंड्स को यहाँ पर। सो, इस तरह से अगर मैं इसको कंसोल में आपको लॉग करके दिखाना चाहता हूँ कि ये क्या हमें ऑब्जेक्ट मिल रहा है। सो एंड यहाँ देखिए सैटरडे मई ट्वेंटी टू, इस तरह से हमें स्ट्रिंग वैल्यू मिल जाती है इसके। तो अब इसको हमें अपने फॉर्मेट में लिखना है यहाँ पर इस तरह से। सो मैं जस्ट इसको कॉपी कर लेता हूँ एंड मुझे इसको <clears throat> सो, यहाँ पर हमें क्या करना है, इवेंट टेक्स्ट में हमें Text content is equal to and template literal हमने यूज़ किया इस तरह से बैक टिक के साथ में एंड इसमें हमने पूरा स्ट्रिंग ऐसे पास कर दिया टेक्स्ट को। अब हमें ये वाली जो वैल्यूज़ है इनको डायनेमिक करना है यहाँ पर। ओके, सो सबसे पहले हमें क्या करना है, हमें अब इससे हमें क्या करना होगा, डेट, डे, मंथ, ईयर सारे हमें पहले निकालने पड़ेंगे। सो, हमें क्या करना है, मैं यहाँ पर कर देता हूँ const and e day, e day means event day. So वो हमारा क्या हो जाएगा, event and dot get day, ये इसका एक मेथड होता है। तो इससे ये क्या करता है, हमें get the day of week using local time. So उसका डे, डे बताएगा, बट ये डे कौन सा आएगा, अगर मैं आपको यहाँ पर इसे कंसोल में दिखाऊं तो ये हमें क्या मिलेगा, सिक्स मीन्स ये, ये भी जो इंडेक्स है वो जीरो से स्टार्ट होता है, तो सिक्स मीन्स सैटरडे हो जाएगा हमारा, संडे से स्टार्ट होता है तो सैटरडे मिल जाएगा। इसी तरह से मैं बाकी वैल्यूज़ भी यहाँ पर निकाल लेता हूँ, फिर आपको बताता हूँ कि कैसे उसके वैल्यू को चेंज करना है। सो मैं इसको डुप्लीकेट कर लेता हूँ यहाँ पर। सो हमें क्या करना है, डेट भी निकालनी है। सो यहाँ से हम करेंगे इसको get date and e month, e month. So हम करेंगे यहाँ पर गेट मंथ, इसका एक मेथड होता है। एंड इसी तरह से ईयर, सो यहाँ पर मेथड होगा गेट फुल ईयर। एंड इसके बाद ई आवर्स मीन्स घंटे, hours, so get hours method मिल जाएगा। एंड इसी की तरह हमें ई मिनट्स, ई मिनट्स में हमें गेट मिनट्स करना है यहाँ पर। सो हमें यहाँ पर मिनट तक ही दिखाना है, सेकंड्स को नहीं दिखा रहे हैं तो हम ये वैल्यू निकालेंगे। सो फ्रेंड्स यहाँ पर अगर हम बात करें डे एंड मंथ की भी अगर हम बात करें तो मैं अगर मंथ को भी देखो इस तरह से यहाँ पर अगर हम करते हैं e hours already been declared, मैंने कहीं गलती कर दी है। ओके, सो ये एक एक्स्ट्रा हो गया, हमें चाहिए नहीं। तो यहाँ देखेंगे फोर मीन्स हमें यहाँ भी वैल्यू जो है न्यूमेरिक मिल रही है मंथ के लिए। सो मंथ के लिए भी जो वैल्यू है वो न्यूमेरिक मिल रही है एंड वो भी जीरो इंडेक्स से स्टार्ट हो रही है। तो यहाँ हमें क्या करना है कि ये जो वैल्यू है वो इस तरह से फॉर्मेट में दिखाना है, मई दिखाना है एंड यहाँ फ्राइडे दिखाना है। तो इसको करने के लिए हमें क्या करना होगा, हमें एक अरे बनाना पड़ेगा, एक मंथ्स के लिए एंड एक डे के लिए। सो मैं यहाँ पर टॉप में बना लेता हूँ, यहाँ पर कॉन्स्ट डेज एंड इस तरह से एक अरे रहेगा यहाँ पर एंड इसी तरह से कॉन्स्ट मंथ एंड इसमें हम किस तरह से वैल्यू रखेंगे, यहाँ पर पहला हमारा आएगा संडे, इसी तरह से संडे मंडे जीरो इंडे, इसी पर यहाँ पर जनवरी फरवरी ऐसे हम दे देंगे, जनवरी फरवरी। तो फ्रेंड्स मैं ये वैल्यूज़ यहाँ लिख लेता हूँ, वीडियो को पॉज करके देन आपके पास आता हूँ कि कैसे हम इसको चेंज करेंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ पे हमने दो अरे बनाए हैं, फर्स्ट डेज के लिए बना लिए इस तरह से एंड सेकंड मंथ्स के लिए बनाया है।
सो, अब हम यहाँ से अगर मैं ये मंथ है तो अगर मंथ को मैं यहाँ पर चेक करना चाहूँ इंडेक्स को मंथ्स एंड इसमें ये इंडेक्स पास कर देते हैं तो देखिए हमें क्या वैल्यू मिलती है। देखिए मे मिल जाता है यहाँ पर, ठीक है। तो इसी तरह से हमें डे मिल जाएगा एंड मे मिल जाएगा। तो मैं इसकी वैल्यू को मंथ में पास ही कर देता हूँ यहाँ पर। सो हमें यहाँ पर क्या करना है, डॉलर कर्ली ब्रेसेस, इस तरह से टेम्पलेट लेटर में हम अपने वेरिएबल को प्रिंट कराना होता है तो लिखते हैं। ओके, एंड सेम वे में मैं यहाँ पर इसकी जस्ट कॉपी कर लेता हूँ एंड डे के लिए भी। सो यहाँ पर हमें डेज वाले अरे से लेके आना है एंड ई डे यहाँ पास करना है E day. Okay, and date में हमारा ई डेट हम इस तरह से पास कर सकते हैं। एंड अगर बात करें ईयर की तो हमें ई ईयर यहाँ से मिल जाएगा इस तरह से, एंड आवर्स इस तरह से आवर्स दे सकते हैं, एंड यहाँ पर ई मिनट्स। ओके, सो अब अगर हम यहाँ देखेंगे तो देखिए यहाँ पर हमारा एक्चुअल जो हम दिखाना चाह रहे थे वो वैल्यू यहाँ आती है, this product will be available on Saturday 22 May 2021 at 10:30। So ये चीज़ हमने इसको डायनेमिक कर दिया है। अभी कंसोल को मैं अभी के लिए कमेंट कर लेता हूँ। ओके फ्रेंड्स, सो फर्स्ट हमने पार्ट अपना कर लिया है कि हमें जो एक्चुअल डेट पे जो डील है वो या सेल है वो लाइव होने वाली, तो वो हमने अपने इस डेट के बेसिस पे उसको डायनेमिक दिखा दिया है। तो अब यहाँ से अगर हम चाहें तो ये अपना ये वाला जो पार्ट है इसको मैं रिमूव कर सकता हूँ, यहाँ से इस टेक्स्ट को रिमूव कर देते हैं। अभी भी अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर हमारा डेट यहाँ पर अभी भी अगर आप देखेंगे तो ये वैल्यू यहाँ आ रही है, JavaScript से आ रही है अभी। एंड फ्रेंड्स आप ये कहते हो कि यहाँ पर मैं रिफ्रेश नहीं करता हूँ, तो हमारा जो लाइव सर्वर एक्सटेंशन है वो क्या करता है, जब भी मैं फाइल में कुछ चेंज करता हूँ वो इमीडिएट इसको हार्ड मीन्स हार्ड रिलोड कर देता है इसको। सो इसको रिलोड कर देता है। सो इमीडिएट चेंजेस हमारे रिफ्लेक्ट होने लगते हैं यहाँ पर। ओके, सो ये पार्ट हमने कर लिया। अब हमें क्या करना है, अब हमें करना है अपना countdown वाला पार्ट। सो फ्रेंड्स सबसे पहले समझ लेते हैं कि हम countdown जब बना रहे हैं तो उसका लॉजिक क्या होगा, मतलब क्या करना क्या है, करेंगे वो तो बाद में देखेंगे, बट एक्चुअल में कर क्या रहे हैं हम। सो countdown बनाने के लिए पहले हमें ये पता होना चाहिए कि हमारा जो फ्यूचर मतलब जो इवेंट की डेट है वो डेट क्या है, वो टाइम पता होना चाहिए एंड करंट टाइम पता होना चाहिए। एंड फ्यूचर एंड करंट का जो डिफरेंस है बीच का, मीन्स उसका जो डिफरेंस आएगा उस डिफरेंस में हम कैलकुलेट करेंगे कितने डेज आते हैं, कितने आवर्स मिनट सेकेंड्स होते हैं। सो, उसको हम कैलकुलेट करेंगे एंड इंडिविजुअल वैल्यू को हम इस ब्लॉक में डिस्प्ले देंगे कि यहाँ पर हमारा आवर्स आएंगे, sorry days, hours, minute, second आएंगे यहाँ पर इस तरह से। ओके, सो तो सबसे पहले मैं यहाँ पर एक क्या करता हूँ, एक फंक्शन क्रिएट कर लेता हूँ, फंक्शन गेट countdown, मतलब ऐसा कुछ भी फंक्शन का नाम ले लेते हैं हम। अब ये फंक्शन हम नॉर्मल फंक्शन बना सकते हैं, हम चाहें ES6 में जो हमारा मीन्स एरो फंक्शन भी बना सकते हैं, कोई फ़र्क नहीं पड़ता है दोनों को। सो हम कैसे भी बना सकते हैं। सो मैंने अब यहाँ पर नॉर्मल फंक्शन बना लेता हूँ एंड इस फंक्शन के अंदर हमें क्या करना है कि हमें देखिए जब हमें जो वैल्यू है वो हमें सेकंड्स तक चाहिए। सो हमारा जो डिफरेंस है किसी दो डेट के बीच में हम तब निकाल पाएंगे जो हमारी जो वैल्यू है वो मिली सेकेंड्स में होगी, तब जाके हम उसको डिफरेंस को एक्चुअल में निकाल पाएंगे। तो उसके लिए हमें क्या करना होगा, सबसे पहले तो हमारा जो इवेंट डेट है, मीन्स जो सेल वाली डेट है, वो डेट का जो हमें टाइम पता होना चाहिए। तो उसके लिए मैंने यहाँ पर कैलकुलेट किया const e time event time is equal to हमारा जो ये, ये वाली वैल्यू है। सो फ्रेंड्स ये जो वेरिएबल है, ये मतलब ऑब्जेक्ट जो है, ये हमारा ग्लोबल में है, ग्लोबल स्कोप में, क्योंकि हमने किसी ये जो कॉन्स्ट होता है वो हमारा ब्लॉक स्कोप में होता है, बट यहाँ पर कोई ब्लॉक नहीं है, बाहर है, तो ये ग्लोबल स्कोप में मिलेगा यहाँ पर। सो इसका क्या है कि हम यहाँ पर इसको यूज़ कर सकते हैं। तो मैंने इसको यूज़ किया एंड इसका एक मेथड होता है गेट टाइम। तो ये हमें क्या करेगा, time gets the time value in milliseconds. हमें जो ये डेट की जो वैल्यू है वो मिली सेकेंड में मिल जाएगी। एंड सेम हमने क्या किया कि यहाँ पर हमने करंट, करंट टाइम के लिए लिख दिया सी टाइम। एंड ये कैसे हम निकाल सकते हैं, न्यू डेट एंड इसका जो मेथड है गेट टाइम, ये हमें मिल जाएगा। ओके, सो अब हमें जो टाइम का जो डिफरेंस है वो हम कैसे करेंगे, तो मैंने यहाँ पर किया है कॉन्स्ट टाइम डिफ, एक वेरिएबल लिया and event time means e time and minus, so ये हम दोनों का डिफरेंस निकालेंगे सी टाइम। इन दोनों का डिफरेंस मैं अगर आपको यहाँ पर कंसोल में दिखाना चाहता हूँ तो यहाँ पर हम टाइम डेफ को ले लेंगे इस तरह से। एंड मुझे ये फंक्शन को कॉल भी करना रहेगा तभी मैं इसको यूज़ कर पाऊँगा। सो मैंने गेट countdown इस फंक्शन को इस तरह से कॉल कर दिया। तो अभी आप देखेंगे तो यहाँ पर एक वैल्यू मिल रही है, कोई ये डिफरेंस है, अब हमें नहीं पता अभी क्या है, हम इसको कैलकुलेट करेंगे, बट ये हमें दो डेट के बीच का जो है टाइम डिफरेंस मिल रहा है। ओके, सो एंड इसके बाद अब हमें क्या करना है कि अब फ्रेंड्स हमें कैलकुलेट करना है अपने डेज, आवर्स, मिनट। तो सबसे पहले समझ लेते हैं कि मिली सेकेंड्स में इनको किस तरह से हम करते हैं। तो फ्रेंड्स मैं थोड़ा सा यहाँ पर आपको बताता हूँ कि एक सेकेंड में हमारा एक second is equal to one thousand milliseconds होते हैं। I hope कि सभी जानते होंगे इस चीज़ को। एंड अगर हम बात करें one minute is equal to sixty second and one hour equals to sixty minute and one day equals to 24 hours. इस तरह का रहता है हमारा। वन डे में 24 आवर्स होते हैं, वन आवर में 60 मिनट एंड वन मिनट में 60 second and one second is equal to 1000 milli seconds. तो अब हमें यहाँ पर मैं कुछ इस तरह से लिख सकता हूँ, const one second is equal to 1000, okay, and then const one minute is equal to one second multiply 60 and same const one hour, one hour is equal to 1 minute multiply by 60 and 1 day equals to 1 hour multiply by 24. So, इस तरह से हमने ये ले लिया। अब हमें क्या करना है, जो ये हमारा डिफरेंस आ रहा है इसको मैं कट करके यहाँ रख लेता हूँ। सो, जो हमारा डिफरेंस आ रहा है इस डिफरेंस में हम डेज को पहले कैलकुलेट करना चाहते हैं। तो मैंने यहाँ पे किया const rem days remaining days equals to total जो वैल्यू है डिफरेंस है time difference and divided by one day. तो अब ये रिमेनिंग डेज को अगर हम देखें तो ये देखिए कैसे हमने किया यहाँ पर। तो रिमेनिंग डेज कैसे आते हैं, 1.99 समथिंग। सो जो आपका जो फुल मतलब जो कंप्लीट है वो तो आपका डे है एंड जो फ्रिक्शन वैल्यू है वो आपका आवर्स मिनट सेकंड हो सकते हैं। सो, इसको हम कैसे करेंगे यहाँ पर, अगर मुझे सिर्फ ये वैल्यू चाहिए, वन वाली चाहिए फुल वैल्यू यहाँ पर, तो उसको हम कैसे करेंगे, यहाँ पर हमें क्या करना है, JavaScript में एक मैथ क्लास होती है एंड इसका एक मेथड होता है फ्लोर। सो फ्लोर क्या करेगा, उसकी जो मीन्स जो फुल वैल्यू है एंड फ्रिक्शन वैल्यू को वो इग्नोर कर देगा। तो अभी हम देखेंगे तो यहाँ देखिए हमें वैल्यू मिलती है वन। ओके, सो हमें मिल गया, हमारा डे तो मिल गया एंड इसी तरह से हमें करना है यहाँ पर। सो मैं पहले यहाँ पर लिख लेता हूँ hours and minutes and seconds. Okay, so बाद में अभी हम चेंज कर लेंगे। तो अब हमें क्या करना है कि हमें यहाँ पर डेज तो मिल गए, अब आवर्स चाहिए हमें। तो आवर्स चाहिए, उसके लिए हमें क्या करना होगा कि अब हमें यहाँ जो हमें डेज की वैल्यू को यहाँ से हटाना है, मतलब जो रिमेनिंग वाली पार्ट है उसकी कैलकुलेट करना है। तो उसको करने के लिए हमें क्या करना होता है फ्रेंड्स, एक मैं आपको बताऊं कि यहाँ पर हम एक मॉडुलस होता है रिमाइंडर, जैसे कि अगर हमने फाइव एंड परसेंटेज साइन से हम बोलते हैं इसको, अगर मैंने टू से इसको मॉडुलस लिया तो वैल्यू क्या मिलेगी हमारी, वन। वन कैसे मिली कि टू से हमने डिवाइड किया तो हमारा टू टू ज़ा फोर, तो वो तो हमारा पूरा डिवाइड होता है, बट जो रिमाइंडर रह जाता है वो वैल्यू हमें इसमें मिलती है। सो रिमाइंडर हमारा वन है यहाँ पर। ऐसे अगर मैं इसको थ्री से डिवाइड मतलब थ्री से रिमाइंडर लेना चाहता हूँ तो देखिए कैसे मॉडुलस मिलता है। सो थ्री वन ज़ा थ्री एंड रिमाइंडर टू। सो इस तरह से वैल्यू मिल रही है। तो इसी चीज़ को हम यहाँ यूज़ करना चाहते हैं कि हम यहाँ पर पहले डे से उसका रिमाइंडर जो मतलब रिमेनिंग वैल्यू उसको कैलकुलेट करना चाहेंगे। तो मैंने इसका क्या किया, इसके साथ तो इसको कर दिया हमने वन डे से इसका रिमाइंडर ले लिया एंड इसको मैं इस तरह से पैरेंथेसिस में रखना चाहता हूँ।
एंड then हमने डिवाइड किया वन आवर से। तो वन आवर से अगर करेंगे तो अब देखिए रिमेनिंग आवर्स को अगर मैं यहाँ पर कंसोल करना चाहूँ तो देखिए क्या मिलता है मुझे, तो हमें 23 आवर्स मिलेंगे। एंड फ्रेंड्स ऑलरेडी मैंने यहाँ पर मैथ डॉट फ्लोर लगा रखा है, इसलिए ये पूरा कंप्लीट वैल्यू आ रही है, अदरवाइज़ यहाँ पर भी मुझे कुछ फ्रैक्शन में वैल्यू मिलती। एंड सेम यहाँ पर भी हमें करना है। अब ये जो आवर्स है, आवर्स का जो रिमेनिंग पार्ट है उसके साथ हमें करना है। तो मैंने क्या किया, इसको modulus with one hour and यहाँ पर मुझे क्या करना है, वन मिनट, वन मिनट से डिवाइड करना है। तो इस तरह से I hope कि आप समझ रहे हो कि अब मैं क्या कर रहा हूँ, जो मैंने आपको यहाँ बताया वही सेम चीज़ हो रही है। इसी तरह से मुझे यहाँ इसका भी मॉडुलस जो लेना है वो वन मिनट से लेना है एंड वन सेकेंड मीन्स थाउजेंड से मुझे इसको सिर्फ डिवाइड करना है। अब हमारे पास में ये जो वैल्यू है वो डेज, आवर्स, मिनट, सेकेंड्स की वैल्यू मिल गई है। तो इसको मैं क्या करता हूँ, एक अरे बना लेता हूँ इसके लिए, const time value equals to एक अरे एंड अरे में इसी ऑर्डर में डाल देते हैं डेज, आवर्स, मिनट्स में। तो मैंने यहाँ पर किया इस तरह से rem hours, rem minutes and rem seconds, इस तरह से हमने एक अरे बना लिया। अब इस अरे को अगर मैं आपको कंसोल में लॉक करके दिखाता हूँ तो कैसे देखिए क्या दिखता है मुझे, इस तरह से मिल रहा है one day twenty three hours forty five minutes and twenty one seconds. Okay, so ठीक है। एंड इसके बाद फ्रेंड्स अब हमें क्या है, इस वैल्यू को इसमें यहाँ पर इस वैल्यू को दिखाना है। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, जैसे कि अगर हम HTML देखें अपना, तो HTML में देखिए तो यहाँ पर हमें एक UL के अंदर LI मिलते हैं, इसी ऑर्डर में है days, hour, minute, seconds and उसी ऑर्डर में हमने अपने अरे बनाया है यहाँ पर। ओके, सो अब सबसे पहले इसको हम कैसे एक्सेस करेंगे, कैसे इनको सेलेक्ट करेंगे, तो हम ये कर सकते हैं कि इस क्लास के अंदर जितने भी एच फोर है उनको सेलेक्ट कर सकते हैं। सो मैंने ये क्लास ले ली एंड जहाँ हमने ये लिखा था ये वाला पार्ट, यहीं जस्ट इसके पहले मैं लिख, यहाँ लिख देता हूँ const and number boxes. Boxes को हमने कैसे उनको, सो क्या करेंगे, document query selector and all, because यहाँ पर मल्टीपल सेलेक्ट होंगे। सो हमने इसके बॉक्स क्लास एंड इसके अंदर एच फोर, एच फोर को हमने सेलेक्ट कर लिया इस तरह से। अगर मैं आपको यहाँ पर इसको कंसोल में भी दिखाऊं कि कैसे ये मतलब क्या मिल रहा है, तो यहाँ पर एक नोड लिस्ट मिलेगी हमें। यहाँ पर देखिए नोड लिस्ट फोर, एच फोर हमने सेलेक्ट कर लिया है। तो अब हमें क्या करना है कि जस्ट इसके पहले यहाँ पर हमें, अब हमें नंबर बॉक्स सिक्स हैं, इनके हमें फॉर ईच से हम इसको इटरेट कर सकते हैं एक अरे की तरह। तो यहाँ हमें क्या मिलेगा, एक बॉक्स मिल जाएगा, या हम कहें कि काउंटर बॉक्स, ऐसे कुछ भी कह सकते हैं। एंड ये हमने एरो फंक्शन लिया यहाँ पर इस तरह से। तो एरो फंक्शन में आप देखते हैं कि यहाँ पर ये, ये पैरामीटर हो गया एंड यहाँ पर इंडेक्स भी ले सकते हैं, एक इंडेक्स भी ले लेते हैं हम, एक इंडेक्स भी रहता है सेकंड यहाँ पर। सो, अब इसके बाद हमें क्या करना है कि हमें जो काउंटर बॉक्स है इस काउंटर बॉक्स को just text content is equal to, अब ये जो हमारी अरे है इस अरे की हमें हर इंडेक्स की वैल्यू को इसमें इस तरह से पास कर देना है। सो, ये इंडेक्स मीन्स दोनों ही कॉम मीन्स सेम लेंथ है फोर फोर की, तो यहाँ की जो इंडेक्स है वो हम यहाँ से ये इंडेक्स पास करते हैं तो इसकी वैल्यू मिल जाएगी उसको। I hope आप समझ पा रहे होंगे कि इस, इस अरे का जीरो इंडेक्स पे हमें उसके जीरो इंडेक्स पे इसकी जीरो इंडेक्स की वैल्यू को पास करना है। तो अब देखिए कैसे दिखता है हमें। तो देखिए यहाँ पर हमें वैल्यू आ जाती है वन डेज आवर्स इतने, बट अभी ये countdown इसका चल नहीं रहा है। तो अब इसको चलाने के लिए हमें क्या करना होगा कि हमें ये अगर मैं देखिए रिफ्रेश करता हूँ यहाँ पर तो ये वैल्यू चेंज होती है। सो हमें क्या करना है कि एवरी सेकेंड इसको चलाना है। तो एवरी सेकेंड चलाने का मतलब क्या होता है कि मैंने यहाँ पर एक लेट countdown, अब मुझे क्या करना है, एक JavaScript में एक आपका एक फंक्शन होता है सेट इंटरवल। सेट इंटरवल देखिए यहाँ पर एक इसका फंक्शन होता है, यहाँ पर हमें एक फंक्शन देना होता है एंड इंटरवल देना होता है कि कितने इंटरवल पे ये सेट इंटरवल, पहले तो देखिए करता क्या है, ये किसी पर्टिकुलर टाइम इंटरवल पे हमारे किसी फंक्शन को इन्वोक करता है। ओके, सो हमें क्या करना है, हमारा ये फंक्शन जो है वो हमें इसकी जगह पे इस तरह से दे देना है फंक्शन नेम एंड इंटरवल हमारा क्या है every second. So every second में हमारा क्या होगा वन थाउजेंड मिली सेकेंड, इसमें जो वैल्यू होती है वो हम मिली सेकेंड में देते हैं एंड इसको हम चाहें तो अभी कमेंट कर सकते हैं। एंड अब देखिए तो देखिए हमारी वैल्यू यहाँ पर चेंज हो रही है और ये फंक्शन एवरी सेकेंड कॉल हो रहा है, तो ये देखिए आपको पता चल रहा होगा ये चीज़ है। तो मैं इसको यहाँ पर कमेंट कर सकते हैं, इसको रिमूव भी कर सकते हैं। अब देखिए हमारा जो countdown है वो चल रहा है। अब इस countdown में हमें क्या करना है कि जब countdown हमारा जैसे ही यहाँ पर पहले तो हमें ये भी चेक करना है कि जब ये इसकी वैल्यू ज़ीरो ज़ीरो हो जाएगी, मीन्स कि हमारी जो countdown जो डिफरेंस है वो माइनस में चले जाएगा, मतलब लेस देन ज़ीरो हो जाएगा, तो हमें क्या करना होगा कि इसको हमें ऑफ करना है। ऑफ करना मतलब हटा देना है। तो वो चीज़ हम यहाँ पर कर सकते हैं। एंड फ्रेंड्स एक चीज़ और आपने यहाँ पर देखी होगी कि यहाँ पर जो ये फॉर्मेट है वो इसका वो वन आ रहा है इस तरह का आ रहा है, लेकिन हमें क्या चाहिए कि हम चाहते हैं कि टू डिजिट में दिखे, तो उसके लिए हमें क्या करना होगा, हम एक फंक्शन बना लेते हैं। मैं जस्ट इसके पहले यहाँ पर एक कॉन्स्ट नंबर या नम फॉर्मेट एक फंक्शन बना लिया एंड कैसा फंक्शन बना रहा हूँ, एक एरो फंक्शन जिसमें कि हम नम एज पैरामीटर लेंगे और हम यहाँ पर क्या चेक कर रहे हैं इस तरह से हम ये चेक कर रहे हैं कि if means हमारा जो रिटर्न है वो जस्ट रिटर्न कर देते हैं कि रिटर्न क्या करना है कि number is less than ten अगर आता है तो हमें क्या करना है, इसमें एक जीरो प्रीफिक्स में दे देना है एंड नम को इस तरह से, एंड एल्स में नम को ही रिटर्न कराना है। सो, इस तरह से। लेकिन ये हमारा एरो फंक्शन है तो इसमें अगर ये सिक्स को और फॉलो करें तो हम ये ये भी रिमूव कर सकते हैं यहाँ से, सिंगल स्टेटमेंट है, रिटर्न स्टेटमेंट, और अगर इसमें करना चाहें तो ये रिटर्न को भी हम रिमूव कर सकते हैं। इस तरह से ये फंक्शन बना सकते हैं। सो इस फंक्शन को हम अब यहाँ पर कॉल कर लेते हैं जब हम इसको वैल्यू असाइन कर रहे हैं इसमें। तो देखिए यहाँ पर अब हमें डिज़ायर्ड जो फॉर्मेट था उसमें वैल्यू मिल रही है यहाँ पर। ओके, अब हमें क्या करना है कि जैसे ही countdown हमारा ओवर होता है तो ये बटन्स इनेबल हो जाने चाहिए एंड यहाँ पर जो हमारा है कुछ मैसेज चेंज हो जाना चाहिए। वो हम कैसे करेंगे, तो जैसे हमारा countdown ओवर होगा तो उसके लिए हम यहाँ पर एक कंडीशन लिखते हैं, इफ़ हमारा जो टाइम मीन्स ये जो डिफरेंस है यहाँ पर, ये टाइम का जो डिफरेंस है वो डिफरेंस हमारा जैसे ही लेस देन ज़ीरो होता है तो हमें यहाँ पर हाइड करना है एंड एल्स में हमें ये countdown को चलाना है। सो इस वाले पार्ट को मैं एल्स में रख लेता हूँ यहाँ पर। ओके, एंड इसमें हमें क्या करना है यहाँ पर, अब ये देखिए इसका जो पेरेंट countdown ये वाले जो क्लास है इस क्लास को हमें यहाँ पर इसको मुझे सेलेक्ट करना है। सो वो हम कैसे कर सकते हैं, यहाँ पर ऑलरेडी हमने यहाँ पर सेलेक्ट किया है बट यहाँ पर मैं एक और ले लेता हूँ, कॉन्स्ट बॉक्सेस लिख देते हैं, countdown box equals to document dot query selector, all नहीं चाहिए हमें यहाँ पर, एंड जस्ट मैंने इसको सेलेक्ट कर लिया इस तरह से यहाँ पर। सो, हमने क्या किया, सारे जो एलिमेंट्स थे हमने यहाँ पर सेलेक्ट एलिमेंट्स वो हमने एक जगह रखा है। सो, मुझे काउंटर मीन्स countdown बॉक्स जो है इसको मुझे हाइड कर देना है यहाँ पर। तो मुझे क्या करना है यहाँ पर, जस्ट जैसे ये होगा एंड यहाँ पर display and is equal to none, इसको नन कर देना है हमें। ओके, एंड साथ में क्या करना है कि जो हमारा ये जो हमने वैल्यू थी इस वैल्यू को मुझे यहाँ से इसकी जो वैल्यू है वो भी चेंज करनी है मैसेज, एंड यहाँ पर कुछ इस तरह से लिख देना है सेल इज़ लाइव नाउ, इस तरह से करना है। एंड साथ में हमें जो बटन्स हैं वो भी हमें इनेबल करने हैं, ये वाले बटन्स। तो ये बटन्स को हम कैसे सेलेक्ट कर सकते हैं, बटन्स पे अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर एक कॉमन क्लास है बी टी एन, इससे हम पहले सेलेक्ट करेंगे तो यहाँ पर हमें जस्ट यहाँ मैं लिख देता हूँ const buttons equals to document dot query selector all, because multiple हैं, सो मैं इस क्लासेस को सेलेक्ट कर सकता हूँ। एंड हमें अब यहाँ पर एक एक नोड लिस्ट मिल जाएगी। सो हमें क्या करना है, इसको इटरेट करना होगा। सो मैंने क्या किया, buttons dot for each and यहाँ पर बी टी एन एंड इस तरह से हम बी टी एन डॉट हमें यहाँ पर क्लास लिस्ट डॉट रिमूव करना है। सो कौन सी क्लास रिमूव करना है, ये बटन डिसेबल्ड, ये वाली हमें क्लास को रिमूव करना है। तो वो मैंने इस तरह से दे दिया यहाँ पर, तो ये दोनों से हमारी रिमूव हो जाएगी यहाँ पर। तो फ्रेंड्स ये अभी देखिए चल रहा है। अब हमें क्या करना है कि ये टाइम हमारा फ्यूचर टाइम है, मैं यहाँ पर कोई अपना करंट टाइम देना चाहता हूँ। तो अभी आप देखिए टाइम क्या हो रहा है, 10:56 AM। तो मैं यहाँ पर कोई 57 दे देता हूँ आज की डेट में। सो आज है 20, तो देखिए 57। ओके, कोई कंसोल में error can not style of null. मैंने यहाँ पर कुछ countdown box, okay so friends मैं यहाँ पर डॉट यहाँ पर भूल गया था, मैं आपको एक 58 पे दिखाता हूँ इसको। अभी देखिए हमारा जो एंड कुछ सेकंड बाद देखिए यहाँ पर जैसे ये ओवर होगा तो देखिए हमारा जो countdown है वो ऑफ हो गया एंड यहाँ पर हमारे बटन थे वो इनेबल हो गए एंड यहाँ मैसेज चेंज हो गया। तो इस तरह का जो है हमने एक countdown बनाया है। एंड मैं यहाँ पर कुछ चेंज करके दिखाता हूँ आपको। जस्ट यहाँ पर 21 कर देते हैं तो देखिए यहाँ पर 20 उसके अकॉर्डिंग जो है आवर्स मिनट सेकंड्स यहाँ पर दिखने लगते हैं एंड मैसेज भी आपका चेंज हो गया। एंड अगर मैं यहाँ पर कोई और डेट दे देते हैं 25, तो देखिए 4 डेज आवर्स मिनट सेकेंड्स इस तरह से हो जाता है। एंड फ्रेंड्स यहाँ पर एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है जो कि हम शायद मिस कर रहे हैं, मैं यहाँ पर इसको मेंशन करना भूल गया। सो वो हम यहाँ पर कर लेते हैं। जैसे हमने सेट इंटरवल यहाँ पर यूज़ किया है, सो ये एक particular interval means every second ये हमारे फंक्शन को कॉल करेगा। बट जैसे ही हमारा countdown जो है वो ओवर हो जाता है, सो हमें इस सेट इंटरवल जो हमने था इसको हमें क्लियर इंटरवल भी करना होगा। तो उसके लिए हम जस्ट इसके पहले यहाँ पर JavaScript का एक फंक्शन होता है क्लियर इंटरवल, एंड इसमें हमें क्या करना होता है, ये जो हमने वेरिएबल जो इसको यूज़ किया था सेट इंटरवल के लिए, उसी को हमें क्लियर भी करना है यहाँ पर। तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि हमें यहाँ पर हमेशा इसको सेट इंटरवल को यूज़ नहीं करते रहना है। जब हमारा ये time difference less than zero हो जाएगा देन हमें इसको क्लियर कर देना है। दैट मीन्स कि हमें ये इंटरवल फिर नहीं इसको यूज़ करना, अदरवाइज़ ये हमारा चलता रहेगा इसमें। सो ये चीज़ हमने और यहाँ पर कर ली है। सो आई होप कि ये अब हमारा कंप्लीट हो गया है इसके बाद में। सो, तो फ्रेंड्स ये जिस तरह से हमने बात की थी उस तरह का हमने countdown बना लिया है एंड हमारी जो फंक्शनैलिटी है वो वर्किंग है। सो आई होप ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करना ना भूलें। एंड फ्रेंड्स इस वीडियो का जो आपका डेमो लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा एंड uh, आपको HTML and CSS की जो फाइल्स हैं वो डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं आप, इसको प्रैक्टिस कर सकते हैं। एंड फ्रेंड्स आप अपने जो फीडबैक है वो प्लीज़ शेयर करें कि अगर आप इसको बनाएंगे तो आप और इसमें क्या चेंज कर सकते हैं और किस तरह की फंक्शनैलिटी आप इसमें पसंद करेंगे। तो ये सारी चीज़ें आप अपने कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। तो मिलते हैं फ्रेंड्स एक नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ या नए प्रोजेक्ट के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।